नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको घर पर ही bleach करने के कुछ घरेलू तरीकों के बारे में बताने वाली हूँ। कई महिलाओं के चेहरे पर बाल होते हैं, जिनके कारण उनकी चेहरे की सुंदरता बिगड़ने लग जाती है। इसलिए महिलाएँ हर 15 डेज़ में या फिर एक महीने के अंदर चेहरे को bleach करवाती हैं पार्लर में जाकर। वो जो bleach की क्रीम होती है, कभी-कभी उनसे बहुत सारे रिएक्शंस भी हो जाते हैं फेस को, जैसे कि चेहरे पर दाने, रैशेज़ और खुजली होने लग जाती है, जिसके कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। लेकिन दोस्तों, आप घर पर ही कुछ घरेलू तरीकों से तैयार किए हुए bleach का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह पूरी तरह सुरक्षित भी है आपके चेहरे के लिए, साथ ही इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं होंगे आपके चेहरे पर। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि आप घर पर ही अलग-अलग तरह से कैसे bleach तैयार करके अपने चेहरे पर लगा सकती हैं। इसे जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, त्वचा के रंग को निखारने के लिए बेसन का इस्तेमाल सदियों से किया जा रहा है। इससे आप चेहरे के जो बालों के रंग को आप bleach भी कर सकते हैं दोस्तों। ये भी इसमें बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। इसे तैयार करने के लिए आप दो बड़े चम्मच बेसन, एक बड़ा चम्मच दूध और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। इसके बाद इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगाइए और थोड़ी देर लगा रहने दीजिए। जब यह थोड़ा सूखने लगे तो स्क्रब करते हुए आप इसे चेहरे से छुड़ा लीजिए। इसके बाद दोस्तों, आप चेहरे को पानी से साफ़ कर लीजिए। इस पेस्ट को चेहरे पर हफ्ते में आप दो से तीन बार लगाएंगे तो आपके चेहरे के बालों का रंग ना केवल हल्का होने लगेगा, बल्कि थोड़े दिन बाद वो झड़ भी जाएंगे दोस्तों। तो आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। वहीं केला और ओट्स जो होते हैं वो दोनों में ही बालों के रंग को लाइट करने वाले एलिमेंट्स पाए जाते हैं दोस्तों। इसे इस्तेमाल करने के लिए एक केले को एक बड़ा चम्मच ओटली ओटमील में अच्छे से स्मैश कर लीजिए। फिर इस मिश्रण को अपने चेहरे पर लगा के रखिए। फिर जब ये थोड़ा-थोड़ा सूखने लग जाए तो आप इसे पाँच से दस मिनट तक सर्कुलर मोशन में चेहरे पर इस मिश्रण से स्क्रब कीजिए। इसके बाद इसे गुनगुने पानी से धो लीजिए। इसे दोस्तों आप हफ्ते में एक से दो बार कर सकते हैं। इससे भी आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे।
तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।